नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yodha IAS पर। मेरा नाम है जितेंद्र और मैं लेकर आया हूं आपके लिए आज का the Hindu akhbar का विश्लेषण। आज दिन है बुधवार और डेट है अगस्त 16 2023। तो बिना ज़्यादा देरी करते हुए शुरू करते हैं अपना आज का the Hindu akhbar का विश्लेषण। जैसा कि आप जानते हैं कि कल 15 अगस्त थी, तो 15 अगस्त से जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने वहाँ से अपना भाषण दिया लाल किला के ऊपर से। तो उन्होंने कहा कि 2024 में भी मेरी सरकार दोबारा बनने जा रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि 2024 में जो नए लोकसभा के लिए चुनाव होने जा रहे हैं, तो उसी को लेकर जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा कि मैं वापस आऊँगा 15 अगस्त 2024 को, यहीं लाल किले से मैं भाषण दूंगा और उस समय मैं अपना रिपोर्ट कार्ड दिखाऊंगा कि हमने अभी तक 2014 से क्या काम किया है। तो यही था बेसिकली। उन्होंने ज़्यादातर हमें देखने को मिला कि उनके भाषण में Manipur को भी एड्रेस किया गया। साथ ही साथ जो उन्होंने 3 ऑब्स्टेकल्स बताए भारत के अंदर, वो है करप्शन, डायनेस्टी पॉलिटिक्स और अपीजमेंट की पॉलिटिक्स। इन तीनों को उन्होंने बताया कि हमें इससे छुटकारा पाना है भारत के अंदर। और उन्होंने कहा कि भारत को हम अगले टर्म में अपने जो भी अगर हमारी सरकार बनती है, अगर नहीं लगाया उन्होंने, वो एकदम कॉन्फिडेंस से बोले कि हमारी सरकार अगली बार जब आएगी अगले टर्म में तो भारत को तीसरी सबसे बड़ी लार्जेस्ट इकोनॉमी बना देगी विश्व के अंदर, थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी भारत को बना देंगे हम भारत के अंदर। ये प्रधानमंत्री लाल किले से कल 15 अगस्त के भाषण में बोले। और साथ ही साथ वहाँ पर एक अर्बन पुअर, जो शहरी गरीब होते हैं, उनके लिए एक हाउसिंग स्कीम भी लॉन्च की गई घर बनाने के लिए, जिसमें लोगों को लोन मिलेगा और इंटरेस्ट रेट पर छूट मिलेगी। तो यही था बेसिकली पहली news में। आगे हम चलते हैं सीधे। तो आगे उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश से एक news आ रही है। जैसा कि आप जानते हैं कि मानसून इस बार अनइवन है, जो बारिश है, रेनफॉल है, वो अनइवन हो रही है। और हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में देखने को मिला है कि वहाँ बहुत बारिश और भूस्खलन देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से क्या हुआ है कि अभी हाल ही में करीबन हिमाचल प्रदेश की हम बात करते हैं तो 8 घर बह गए हैं हिमाचल प्रदेश की कृष्णा नगर लोकेलिटी में, और बहुत लोगों की खो जाने की news आ रही है। साथ ही साथ 2 लोग अभी तक जो मृत हैं वो पाए गए हैं। और शिमला में देखने को मिला कि शिमला में, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित है, वहाँ पर एक शिव मंदिर टूट गया, जिसके बाद उस मंदिर के अंदर से 8 बॉडीज़ को निकाला गया। जैसा कि आप जानते हैं कि मंडे था परसों, तो मंडे की भी ये बात है, तो 8 बॉडीज़ को वहाँ से निकाल लिया गया और माना जा रहा है कि 10 लोग अभी भी वहाँ पर फंसे हुए हो सकते हैं। आगे जब उत्तराखंड से बात करते हैं तो उत्तराखंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने चार धाम यात्रा जो चल रही थी उत्तराखंड के अंदर उसे अभी सस्पेंड कर दिया है बारिश की वजह से, क्योंकि देखने को ये मिला है कि जो अलकनंदा रिवर है और मंदाकिनी रिवर है उत्तराखंड के अंदर, वो अपने जो नॉर्मल बहने का उसका जो फ्लो होता है उससे बहुत ऊपर बह रही है, और जिसकी वजह से जो रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर अलकनंदा और मंदाकिनी रिवर दोनों आती हैं, तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हैवॉक मचाया है, बहुत ज़्यादा तबाही मचाई है इन नदियों ने। ये बेसिकली हो क्यों रहा है? क्योंकि जो बारिश है इस बार वो अनइवन हो रही है, क्योंकि विश्व के अंदर हम देखेंगे तो एक एल नीनो की जो प्रक्रिया होती है वो जारी है, जिसकी वजह से भारत के अंदर मानसून थोड़ा बिगड़ा हुआ दिख रहा है। और साथ ही साथ जो क्लाइमेट चेंज है, जो कि आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा इस पर चर्चा होती है क्लाइमेट चेंज पर, तो उसकी वजह से भी हमें देखने को मिला जो मानसून है इस बार का भारत का, वो एकदम अजीब तरीके से, जैसे हिमाचल प्रदेश के अंदर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, उत्तराखंड के अंदर बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है, और हम ईस्टर्न पार्ट्स नापेंगे साउथ INDIA के तो वहाँ पर बारिश बहुत कम देखने को मिलती है। तो ये अनइवन एक तरह से डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है बारिश का भारत के अंदर। और इसके फैक्टर्स हैं क्लाइमेट चेंज इसका फैक्टर है, और एल नीनो की जो बनी हुई है प्रक्रिया ईस्ट पैसिफिक ओशन के अंदर, तो वहाँ पर इसकी वजह से भारत के अंदर अनइवन मानसून देखने को मिला है। तो यही था बेसिकली। आगे हम चलते हैं तो आगे एक तमिलनाडु से खबर आ रही है, तो क्या खबर है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हेडलाइन हम देख लेते हैं। तो high court bats for animal rights to live without fear, orders relocation of 495 families near Tamil Nadu tiger reserve. तो क्या news है मैं आपको बता देता हूँ कि क्या है कि हाई कोर्ट है जो तमिलनाडु की, जिसे हम कहते हैं मद्रास हाई कोर्ट, वहाँ की हाई कोर्ट से एक फैसला आया है कि जो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के ईस्टर्न बाउंड्री में एक गांव है जिसका नाम है थेंगुर मारदा, तो इस गांव को, जो इस गांव में फैमिलीज़ रहती थी 495 फैमिलीज़, उन्हें कहा गया है कि इन्हें रिलोकेट करना पड़ेगा, यहाँ से हटना पड़ेगा, क्योंकि जो जानवर हैं वो फियर और डिस्ट्रेस में नहीं रहने चाहिए। जो भी वहाँ पर जानवर पाए जाते हैं मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के अंदर, तो वो फियर और जो डिस्ट्रेस है उससे एकदम फ्री होने चाहिए वो रहने के लिए, ये कहना है मद्रास हाई कोर्ट का। और साथ ही साथ मद्रास हाई कोर्ट इसके बाद कहती है कि जो भी गांव से हम विस्थापित करेंगे जिन लोगों को, 495 फैमिलीज़ को, तो हर फैमिली को 15 लाख रुपए का कंपेंसेशन मिलेगा, और वो कंपेंसेशन मिलेगा compensatory afforestation fund management and planning authority द्वारा, जिसे कहते हैं कंपा। तो मैं आपको बता देता हूँ कंपा क्या है। जैसे बेसिकली ये होता है कि कहीं भी मान लीजिए कि फॉरेस्ट काटने का क्लियरेंस मिलता है, तो अगर वहाँ से फॉरेस्ट काटा जाता है वहाँ पर, तो जो भी कंपनी वहाँ इन्वॉल्व होती है जिसे वो ज़मीन दी जाएगी, वो दूसरी जगह जाकर पेड़ भी लगाएगी, साथ ही साथ कुछ फंड वो है जो कंपा एक compensatory afforestation fund management and planning authority है, उसके साथ जमा कराएगी कुछ पैसा। तो उसी जो फंड है, कंपा का जो फंड है, उसी के अंदर से टोटल मिलाकर 74.25 करोड़ रुपए देना पड़ेगा इन गांव वालों को कंपा फंड के अंदर से, सबसे पहले जो कंपा फंड अथॉरिटी है वो ये पैसा देगी नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को, और नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ये पैसा देगी तमिलनाडु के प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर को, जो फॉरेस्ट के प्रिंसिपल चीफ कंजर्वेटर होते हैं। और जो principal chief conservator of forest हैं ये करीबन 2 महीने में या 1 महीने में जो भी लोग हैं उस गांव के, जिसका नाम है थेंगुमारादा, तो इसके लोगों को विस्थापित करेंगे और इन्हें कंपेंसेशन देंगे। 15 लाख रुपए ईच फैमिली को मिलने जा रहा है। अब ये जहाँ पर बात हो रही है तो मुदुमलाई टाइगर रिजर्व की, तो हम जान लेते हैं कि वहाँ पर क्या पाया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि वहाँ ईस्टर्न और वेस्टर्न घाट का एक तरह से जहाँ पर जुड़ते हैं ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, जिसे हम पश्चिमी और पूर्वी घाट कहते हैं, वो जहाँ पर जाके जुड़ते हैं उसी के करीब मुदुमलाई टाइगर रिजर्व है। तो वहाँ पर ब्रीडिंग पॉपुलेशन किस किस जानवर की देखने को मिलती है तो हम देख लेते हैं, क्योंकि upsc में बहुत बार डायरेक्टली पूछता है कि ये आपको जानवरों के नाम बता दिए जाएंगे या जानवर की कोई क्वालिटी बता दी जाएगी और 4 ऑप्शन दे दिए जाएंगे कि इनमें से ये जानवर किस टाइगर रिजर्व में या किस फॉरेस्ट एरिया में पाया जाएगा। तो हम देख लेते हैं मुदुमलाई टाइगर रिजर्व के अंदर क्या क्या पाया जाएगा। मैंने आपको लोकेशन बता दी, ये साउथ INDIA में स्थित है और जो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट जहाँ पर मिल रहे हैं उसके करीब ही ये स्थित है। तो हम देख लेते हैं यहाँ कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं। तो यहाँ टाइगर आपको मिलेगा, एलिफेंट, लियोपर्ड मिलेगा, स्लॉथ बियर जो भालू होता है वो आपको मिलेगा, वाइल्ड डॉग मिलेगा, हाइना मिलेगा, ब्लैक बक चिंकारा जिसे कहते हैं वो मिलेगा, फोर हॉर्न्ड एंटीलोप 4 सींग वाला आपको यहाँ पर हिरन मिलेगा, बार्किंग डियर मिलेगा, माउस डियर मिलेगा और सांभर भी मिलेगा यहाँ पर आपको। तो और साथ ही साथ बहुत सारे रेप्टाइल्स भी यहाँ पर मिलेंगे। तो जो हाई कोर्ट का कंसर्न था वो ये था कि जो ये लोग, ये जानवर हैं जो ये कभी कभी क्या होता है घूमते फिरते ये जो थेंगुमरादा गांव के लोग हैं उनके आसपास पहुंच जाते हैं, जिसकी वजह से ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है। तो जो हाई कोर्ट है मद्रास की, उसने फैसला दिया है कि इन लोगों को वहां से हटना पड़ेगा, क्योंकि जो राइट हैं एनिमल्स के फ्री और फियर से दूर रह के जीने के, वो लागू किए गए हैं तमिलनाडु के अंदर वहाँ की मद्रास हाई कोर्ट द्वारा। अब ये जो गांव है इसकी बात करते हैं तो ये 1948 में बना था और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने ही इसे बनवाया था और ये दिया गया था फार्मिंग के लिए। उसके बाद क्या होता है, 1961 में 500 एकड़ और एरिया इसके अंदर बढ़ा दिया जाता है। पहले 100 एकड़ मिलता है इस गांव के लिए, उसके बाद 500 एकड़ एरिया और बढ़ा दिया जाता है, जिसके बाद हमें देखने को मिलता है कि एनिमल और ह्यूमन की कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं तमिलनाडु के अंदर, इस गांव के अंदर। तो इसी को लेकर जो मद्रास हाई कोर्ट है उसका ये फैसला आया है। आगे हम चलते हैं, आपको आप एक अपने exam पॉइंट ऑफ व्यू से, एनवायरनमेंट सेक्शन ऑफ के व्यू से आपको कुछ चीज़ें जो जानने के लिए हैं वो ये जाननी है कि भारत के अंदर कौन सी ऐसी टाइगर रिजर्व है जहां पर सबसे ज़्यादा टाइगर की डेंसिटी पाई जाती है, दूसरा, कौन सा ऐसा प्रदेश है जहां सबसे ज़्यादा टाइगर्स पाए जाते हैं भारत के अंदर। एलिफेंट के बारे में भी आप देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको जितने भी भारत के अंदर टाइगर रिजर्व हैं जो इम्पोर्टेंट हैं उन सबके नाम और उनकी लोकेशन पता होनी चाहिए। साथ ही साथ कौन सी नदियां उन टाइगर रिजर्व के अंदर से बहती हैं वो भी आपको पता होना चाहिए। और अगर आप news में देखते हैं कि कोई रीलोकेशन प्रोग्राम चालू होता है, जैसे चीता का relocation programme Kuno national park में हुआ था मध्य प्रदेश के, तो आपको याद रखना है कि किस नेशनल पार्क से किस नेशनल पार्क में वो जो रीलोकेशन प्रोग्राम है वो हुआ है। ये UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से आप इन सब चीज़ों को खोज सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे हम चलते हैं तो Editorial सेक्शन में पहला Editorial सेक्शन जो हम कवर करने जा रहे हैं तो consumption based poverty estimates have relevance. तो क्या है कि मैं आपको बता देता हूँ, शुरू से हम शुरू करते हैं इसे। तो अभी रिसेंटली एक नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई है जिसका नाम है multi dimensional poverty index report. ये नीति आयोग की दूसरी रिपोर्ट है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी की। तो इसमें क्या कहा गया है कि जो गरीबों की संख्या है, परसेंटेज है भारत के अंदर जो गरीबों का प्रतिशत है वो 25% से घटकर 15% आ गया है। 25% कब नापे गए थे? तो 2015 और 16 में 25% गरीब नापे गए थे भारत के अंदर, तो उनकी संख्या जो है वो घटकर 15% पर आ गई है परसेंटेज उनका। तो 2019 और 21 में तो अराउंड 13.5 करोड़ जो है लोग वो पॉवर्टी से बाहर आ चुके हैं भारत के अंदर। ये नीति आयोग की मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का कहना है जो हाल ही में आई है। इसके बाद ये बात करते हैं कि अभी 2023 में global multi dimensional poverty index की रिपोर्ट आई है जो कि UNDP United Nations Development Programme, साथ ही साथ OPHI Oxford Poverty and Human Development Initiative द्वारा बनाई जाती है ये, और ये लॉन्च हुई है अभी 2023 के लिए। इसका नाम है global multi dimensional poverty index, UNDP और OPHI के द्वारा मिलकर बनाई जाती है। तो इसमें क्या है, भारत के बारे में क्या कहा गया है कि भारत का जो गरीबी है, जो भारत के अंदर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी है, एक तो पॉवर्टी होती है कि आपके पास पैसा नहीं है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी का मतलब होता है और भी फैक्टर हम उस पर कंक्लूड करते हैं, जैसे एजुकेशन, बिजली, पानी, सैनिटेशन, ये सब हम कैलकुलेट करते हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऑफ बर्थ, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम कैलकुलेट करते हैं। जब बहुत सारी चीज़ें कैलकुलेट करते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स लेते हैं, तो हम उसे कहते हैं मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी। और सादा पॉवर्टी में हम क्या करते हैं, सादा पॉवर्टी में हम नापते हैं कि कंजम्पशन कितना हुआ, कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, या कैलोरी, जो भी बेसिस हम लेंगे तो वो केवल पॉवर्टी नापी जाएगी। तो यहाँ पर जब मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी की रिपोर्ट आती है, global multi dimensional poverty report जिसे हम कहते हैं, UNDP की और OPHI की, तो ये क्या कहती है कि भारत में 2015 और 16 में जो गरीबों की परसेंटेज थी, मल्टी डायमेंशनल पुअर की परसेंटेज थी, वो 27.5% से घट के 2019 और 21 में जब हम नापेंगे तो 16.2% हो गई है। तो ये जो UNDP की मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है उससे कहा गया है। इसके बाद ये आगे बात करते हैं कि इसके ये दोनों रिपोर्ट आ जाने के बाद भी जो कंजम्पशन बेस्ड पॉवर्टी एस्टिमेट्स निकाला जाता था उसकी भी आज ज़रूरत है। अब कंजम्पशन बेस्ड पॉवर्टी इंडेक्स में क्या होता है कि आपके घर पर सर्वे वाला पहुंचेगा, वो पूछेगा आपसे कि पिछले 7 दिन में या पिछले एक महीने में आपने क्या क्या कंज्यूम किया है, कितना कंज्यूम किया है, कंजम्पशन आपका क्या रहा है, कितने रुपए आपके खर्च हुए हैं कंजम्पशन के अंदर, जैसे दूध पीने में आपका कितना खर्चा हुआ है और दाल खरीदने में, चावल खरीदने में। तो ये कंजम्पशन बेस्ड पॉवर्टी एस्टिमेट होती है, भारत के अंदर निकाली जाती थी पहले से। तो इसे यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी जब हम निकालते हैं तो इसे छोड़ देते हैं। तो ये कहते हैं कि इसे जो कंजम्पशन बेस्ड पॉवर्टी एस्टिमेट था ये भी आज भी रेलिवेंट है। अब ये आगे बात करते हैं कि कंपैरिजन करते हैं रिजल्ट के, तो global multi dimensional poverty index जो 2018 की थी, जो UNDP और OPHI द्वारा बनाई जाती है, मैंने आपको बताया, तो 2018 की global multi dimensional poverty index क्या कहती है कि INDIA ने जो गरीबी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को ख़त्म करने के लिए बहुत प्रोग्रेस किया है और भारत ने करीबन आधी कर दी है अपनी मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को भारत के अंदर 2005 और 6 के साथ नापेंगे जब हम 2015 और 16, इन 10 साल में भारत ने करीबन जो मल्टी डायमेंशनल पुअर है भारत के अंदर उनकी संख्या करीबन आधी हो गई है। अब कितनी पहुंच गई थी 2018 का जब, तो 27.5% थी, ठीक है। अब क्या नापा जाएगा इससे, तो कितनी गिर गई है, करीबन 27 करोड़ लोग जो हैं वो भारत से पॉवर्टी के अंदर जो गरीबी रेखा है, गरीबी जो भारत के अंदर नापी जाती है उससे उठ चुके हैं, ये बात करते हैं। अब ये बात करते हैं कि तेंदुलकर कमेटी की मेथोडोलॉजी जो थी और साथ ही साथ जो रंगराजन कमेटी की मेथोडोलॉजी थी, जब आप upsc की प्रिपरेशन करेंगे, आप जब पॉवर्टी पढ़ेंगे भारत के अंदर, तो आपको पता चलेगा कि क्या हो रहा था भारत में, कि तेंदुलकर कमेटी क्यों बनाई गई थी, कि उससे पहले क्या हो रहा था कि जो बाहर की कंट्रीज से अगर नापा जाता था भारत की पॉवर्टी तो बहुत ज़्यादा पाई जाती थी और भारत में जब नापा जाता था तो बहुत कम पाई जाती थी। तो उसको लेकर जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी उस टाइम पर, उसने एक कमेटी बनाई जिसका नाम था तेंदुलकर कमेटी। तो तेंदुलकर कमेटी ने एक मेथड दिया कि हम कैसे गरीबी को नापेंगे। तो ये तेंदुलकर कमेटी की मेथड की बात करते हैं। और साथ ही साथ उसके बाद 2011-12 में जब तेंदुलकर कमेटी के मेथड को रिवाइज करने के लिए कमेटी बनाई गई जिसका नाम था रंगराजन कमेटी, तो उनकी बात करते हैं। तो उनके हिसाब से जब तेंदुलकर कमेटी की हम बात करेंगे, जो 2004-5 और 11-12 के बीच की जब हम बात करेंगे, करीबन 6 साल की 5 साल की बात करेंगे, तो जो गरीबों की संख्या थी वो 13.7 करोड़ कम हो गई थी। ये तेंदुलकर कमेटी की मेथोडोलॉजी के हिसाब से है। और अगर रंगराजन कमेटी की मेथोडोलॉजी के हिसाब से नापेंगे 2009 से 2012 के बीच में, तो कितनी संख्या थी, करीबन 92 लाख लोग पॉवर्टी से नीचे आ चुके थे। ये था बेसिकली। तो इसमें क्या बताया गया है, जो पॉवर्टी रेशियो है तेंदुलकर और रंगराजन कमेटी की मेथोलॉजी का, वो कम था जो global multi dimensional poverty index नापते हैं उसके एस्टिमेट से। अब आगे हम आ जाते हैं, तो आगे बात करते हैं कि जो पॉवर्टी बेस्ड ऑन इनकम और consumption is different from deprivation based on education और हेल्थ। मैं आपको समझा देता हूँ क्या है कि मैंने आपको बताया कि मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है वो बहुत चीज़ों को नापती है, जैसे एजुकेशन को नापेगी, वो आपके हेल्थ एक्सपेक्टेंसी को नापेगी, साथ ही साथ आपके कितने ईयर्स ऑफ स्कूलिंग हुई है, क्या चाइल्ड मॉर्टेलिटी कितना है, ये सब चीज़ें नापेंगी। लेकिन जो केवल पॉवर्टी बेस्ड ऑन इनकम और कंजम्पशन की बात होती थी भारत के अंदर पहले, वो एकदम अलग है और हमें एक ही नहीं मान लेना चाहिए। हमें ये बेसिकली इस Editorial में कह रहे हैं कि हमें मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स पर ही केवल भरोसे में नहीं रह देना चाहिए, बजाय हमें क्या करना चाहिए कि हमें इनकम और कंजम्पशन बेस्ड जो पॉवर्टी इंडेक्स निकाला जाता था भारत के अंदर, उसे भी निकाला जाना चाहिए, क्योंकि उसके तहत हमें एकदम एक्यूरेट फिगर्स मिलते हैं। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में, इन्होंने एक एग्जाम्पल से समझाया है कि जैसे मान लीजिए there is a problem with a child mortality indicator. जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स का चाइल्ड मॉर्टेलिटी इंडिकेटर है वो उसमें एक प्रॉब्लम है। कैसे प्रॉब्लम है कि वो सब कुछ ग्रुप करके एक में ही बात करता है कि जैसे खाने का कम मिला, पानी साफ नहीं मिला, सैनिटेशन, बीमारी, वो सब एक ही में मिला के बात करता है। लेकिन जो हमारा कंजम्पशन और income based poverty index था वो बात करता है अलग अलग पॉइंट्स पे, अलग अलग। जैसे ड्रिंकिंग वाटर की वो बात करेगा तो वो अलग बात करेगा कि ड्रिंकिंग वाटर की वजह से कितनी चाइल्ड मॉर्टेलिटी हुई, ठीक है, गंदा पानी पीने की वजह से, या कितना सुधार हुआ पानी साफ हो जाने की वजह से, तो वो अलग अलग सारी चीज़ों की बात करता है। और अगर हम मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को देखेंगे तो ये सब कुछ एक में जोड़कर बात करता है, जिससे हमें जो क्लियर सीन है वो पता नहीं चल पाता है। आगे बात करते हैं कि ये need for change in surveys, ठीक है। तो need for changes in survey मैंने आपको थोड़ा समझा दिया कि क्यों ज़रूरत है सर्वे के चेंज में, क्योंकि इन्होंने एक एग्जाम्पल से समझाया है कि जो एस्टिमेट्स थे नेशनल अकाउंट्स स्टैटिक्स के और नेशनल सैंपल सर्वे के जो डाटा थे, इनमें जब दोनों में पाया गया तो कितना पाया गया कि जो डिफरेंस था इन दोनों के डाटा के बीच में, तो वो पहले करीबन 1970 तक 10% था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि इन दोनों के डाटा के बीच में डिफरेंस करीबन 53.1% हो गया है 2011-12 तक। तो ये डिफरेंस बहुत ज़्यादा दिक्कत देने वाला है, क्योंकि जो हम जो इंडेक्स निकाल रहे हैं, जो हम डाटा ले रहे हैं, अगर हमें डाटा बहुत क्लियर और साफ नहीं मिल पाता है तो डाटा लेने का जो प्रावधान था, कि जो वजह थी डाटा लेने की, वही हमारी फेल हो जाती है। तो बेसिकली ये यही बात कर रहे हैं कि हमें जो है वो सर्वेज में थोड़ा चेंज लाना पड़ेगा भारत के अंदर। और साथ ही साथ ये बात करते हैं कि जो कंजम्पशन बेस्ड सर्वे है भारत के अंदर, जो नेशनल सैंपल सर्वे करवाता है भारत के अंदर, नेशनल सैंपल सर्वे जो है वो CSO के अंदर आएगा, तो ये क्या है, ये जारी रहना चाहिए, इसे ख़त्म नहीं कर देना चाहिए। और ये बात करते हैं कि 2021-22 के लिए जो नेशनल सैंपल सर्वे है वो कंजम्पशन बेस्ड सर्वे कर रहा है और इसकी रिपोर्ट जब पब्लिश होगी तो हम कंपेयर भी कर सकते हैं अपने पुराने डाटा के साथ। इससे पहले 2011-12 में जो नेशनल सैंपल सर्वे का कंजम्पशन बेस्ड सर्वे हुआ था उसका जो डाटा है वो अभी तक भारत की सरकार ने पब्लिश नहीं किया है। ये भी इनका एक कहना है, जिसकी वजह से हम क्या करते हैं कि हम बहुत चीज़ों को कंपेयर करवाने में अभी असमर्थ होते जा रहे हैं। अब ये बात करते हैं कि जो 2021 और 22 में नेशनल सैंपल सर्वे का जो कंजम्पशन बेस्ड पॉवर्टी रेशियो निकाला गया है, इसका डाटा जल्दी पब्लिश होगा तो हमें जो एक्चुअल क्लियर फिगर्स हैं भारत के अंदर पॉवर्टी के वो और बेहतर तरीके से समझने में मदद मिलेगी। आगे हम चलते हैं तो अपने अगले Editorial की तरफ। तो ए सर्च फोरटोल्ड, ये बात करते हैं क्या कि इन्फ्लेशन जो है, जैसे आप थोड़ी दिन पहले क्या हुआ था कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की एक मीटिंग बैठी थी जिसमें क्या किया गया था कि जो इंटरेस्ट रेट है, जो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट जो होता है भारत के अंदर, उसे अनचेंज रखा गया था, उसे चेंज नहीं किया गया था। लेकिन जो national sample survey organisation NSO का जो डाटा आता है अभी हाल में, तो वो क्या आता है कि जो रिटेल इन्फ्लेशन है भारत के अंदर वो 15 महीने का सबसे ऊपर जाने वाला है। ठीक है, 15 महीने का सबसे ऊपर जाने वाला है। ये रिटेल इन्फ्लेशन जो है ये बताता है जून का। ठीक है, अब ये जो रिटेल इन्फ्लेशन है ये नापा जाता है कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स से। ये हम जानते ही हैं, ये आपको याद रखना चाहिए कि जो रिटेल इन्फ्लेशन हम भारत के अंदर नापते हैं वो कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स के डाटा से नापते हैं। अब क्या पाया गया है कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स के डाटा में कि जो पिछले साल का हम कंपेयर करेंगे जून 2022 का, तो वहां पर जो इन्फ्लेशन देखने को मिला था वो था 4.55%। ये रिटेल इन्फ्लेशन की बात हो रही है। और जो अब जून 2023 का डाटा आया है निकल के NSO का, तो अब जो हमें इन्फ्लेशन देखने को मिला है वो है 11.51%। अब ये बात करते हैं कि जो सीरियल्स हैं, सीरियल्स जैसे चावल, गेहूं, तो ये करीबन 10% CPI की जो बास्केट बनाई जाती है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की एक बास्केट बनाई जाती है, उसके अंदर अलग अलग चीज़ें रखी जाती हैं। उस बास्केट के अंदर जो सीरियल्स हैं, जिन्हें हम राइस और वीट ज़्यादातर हम लेते हैं, तो इसका जो वेटेज है वो 10% है उस बास्केट के अंदर। और इसका जो प्राइस सर्ज है वो 13% बढ़ गया है पिछले साल की जुलाई 2022 के लेवल से हम नापेंगे तो। मतलब क्या है कि जो चावल और गेहूं के जो दाम में इन्फ्लेशन है वो बढ़ गया है 13% तक, और मंथ ऑन मंथ भी ये डबल होता जा रहा है। इसके बाद जब हम सब्जियों की बात करेंगे जो उस बास्केट के अंदर 6% वेटेज लेती हैं CPI basket के अंदर, तो उनका भी जो दाम है वो करीबन ईयर ऑन ईयर हम नापेंगे साल दर साल, तो 73.3% इन्फ्लेशन देखने को मिला है। और अगर हम मंथ और मंथ के साथ नापेंगे तो जुलाई मंथ में क्या देखने को मिला है कि 38.1% देखने को मिला है जो वेजिटेबल, जो हमारे खाने की सब्जियां होती हैं, इनके दाम में वृद्धि से।
अब आगे ये बात करते हैं कि 18 प्रोडक्ट जो हैं 19 में से जो टोटल सब्जियों के सब ग्रुप में देखे जाते हैं उनके दामों में हमें वृद्धि देखने को मिली है। तो 19 में से 18 जो सब्जियां हैं जो उस ग्रुप के अंदर रखी जाती हैं उनके दामों में हमें वृद्धि देखने को मिली है सब में। जैसे प्याज की बात करते हैं तो प्याज में 19%, पोटैटो में आलू में 11%, गोभी में 32%, बैगन में 24%, अदरक और लहसुन में 21%, हरी मिर्च में 46%, इनके दामों में इन्फ्लेशन है, ये वृद्धि हो गई है। अब ये क्या है कि इसके बाद जो नॉन फूड आइटम है उनके ऊपर भी जो इन्फ्लेशन है वो ज़्यादा देखने को हमें मिल रहा है। बेसिकली ये Editorial में कह क्या रहे हैं कि हमने जो इन्फ्लेशन की बात की है, इन्फ्लेशन जो हमने अपना जो इकोनॉमिक ग्रोथ की बात की है, तो ये जो इन्फ्लेशन है ये उस पर एक तरह से भंवर बन के आ सकता है और ख़राब कर सकता है जो भी स्थिति जो हमारे बैंक्स वगैरह कह रहे हैं, रिजर्व बैंक ऑफ INDIA की ये ग्रोथ हमारी भारत की रहने वाली है, तो ये उस पर एक तरह से आफत बनकर आ सकता है। और साथ ही साथ क्या देखने को मिला है भारत के अंदर कि जो एल नीनो की सिचुएशन है, मैंने आपको समझाया कि विश्व में एल नीनो की सिचुएशन चल रही है इस साल, और भारत के अंदर अनइवन मानसून देखने को मिल रहा है जिसकी वजह से दिक्कत बढ़ गई है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो आरबीआई है उसका क्या है कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो है, जो सीपीआई है जिसका बेस्ड हम इन्फ्लेशन निकालते हैं, तो इन्फ्लेशन टारगेटिंग कितनी रहनी चाहिए, एवरेज रहना चाहिए 4%। कम अगर हो जाए तो 2% कम मान लीजिए, तो 2% से ऊपर रहना चाहिए, और ज़्यादा हो जाए तो 6% से ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो एवरेज है 4% तक इन्फ्लेशन भारत के अंदर रह सकता है जो नॉर्मल माना जाएगा, लेकिन उससे ऊपर 6% से ऊपर जाता है तो ये गड़बड़ है, और 2% से कम जाता है तो ये गड़बड़ है, क्योंकि 2% की हमने मार्जिन रखी है 4% में, -2 और +2, ये दो हमने मार्जिन रखी है भारत के अंदर। तो यही था बेसिकली इस Editorial में। ये कह रहा है कि जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ता हुआ दिख रहा है, जो बारिश है वो अनइवन हुई है भारत के अंदर, कैसी पैदावार होगी, कैसी फसल होगी, अभी उसका कहा नहीं जा सकता कुछ। इस पर जो डाटा आया है, जो एनएसओ का डाटा आया है रिटेल इन्फ्लेशन का, तो ये क्या कह रहा है कि 15 महीने में अभी तक का सबसे ज़्यादा इन्फ्लेशन जो हमें जुलाई में देखने को मिला है। और उससे जस्ट पहले, डाटा आने के जस्ट पहले क्या किया था कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बैठी थी आरबीआई की, उसने जो रेट्स हैं वो अनचेंज रखे थे भारत के अंदर। आगे हम चलते हैं तो टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट सेक्शन से मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। म्यांमार से रिलेटेड है ये। तो म्यांमार में जैसा आप जानते हैं कि कोरोना लॉकडाउन जब भारत में लगा था, उसके बाद से म्यांमार में क्या देखने को मिला था कि वहाँ की जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी उसे हटा दिया गया था वहाँ की आर्मी द्वारा, जिसे आर्मी को हम वहाँ की जो म्यांमार की आर्मी है उसे हम जनता कहते हैं, JUNTA। तो ये अभी क्या हुआ है कि जो वहाँ की प्रेसिडेंट थी, प्राइम मिनिस्टर थी सू की, इन्हें जेल से जो है 6 साल की इनकी जो सज़ा है वो कम कर दी गई है और इन्हें हाउस अरेस्ट पे रखा गया है। अब वहाँ पर दिक्कत क्या बनी हुई है कि इलेक्शन करा रहे हैं, लेकिन जो अंदर से खबर निकल के आ रही है कि म्यांमार में अभी हाल में इलेक्शन आर्मी करवाने के मूड में नहीं दिख रही है। यही बेसिकली इसमें है, आप पढ़ सकते हैं इसे।
मैंने कल के न्यूज़पेपर में, लास्ट न्यूज़पेपर में, 14 अगस्त के न्यूज़पेपर में इस पर डिस्क्रिप्शन में बात की है, आप जाकर देख सकते हैं। आगे कावेरी वाटर से रिलेटेड news है तो हम समझ लेते हैं क्या है। तो Tamil Nadu government sought Supreme Court, क्या है मैं आपको बता देता हूँ। Why is the Kaveri water sharing issue flaring up again. अब क्या हुआ था कि 2007 में एक ट्राइब्यूनल था, Kaveri water dispute tribunal. Kaveri एक नदी है जो कर्नाटक, पुदुचेरी, केरला और तमिलनाडु यहाँ पर बहती है। तो क्या हुआ था कि अब पानी को लेने के लिए, क्योंकि वो कर्नाटक से निकलना चालू करती है कावेरी नदी, अब वहाँ से जब वो निकल के आती है तो उसका पानी जो कर्नाटक इस्तेमाल करता है, उसके बाद जब नीचे वो पहुँचती है तमिलनाडु तो पानी बहुत कम पहुँच पाता था तमिलनाडु के पास, केरला के पास। तो इन सब के बीच में वाटर डिस्प्यूट होता है। तो इसको लेकर ये केंद्र के पास जाते हैं। केंद्र एक वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल बनाता है जिसका नाम है कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल, जो 2007 में अपना अवार्ड देता है, जो अपना वर्डिक्ट है वो देता है, जिसे 2018 में सुप्रीम कोर्ट थोड़ा मॉडिफाई कर देती है। अब उस वर्डिक्ट के हिसाब से क्या है कि जो मंथली शेड्यूल बना दिया जाता है पानी का, कि जो कर्नाटक है वो कितना पानी छोड़ेगा, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि कर्नाटक में भी डैम है, वो चाहे तो पानी स्टोर कर सकता है, तो कर्नाटक कितना पानी मंथली छोड़ेगा ये एक प्लान बनाया जाता है। उसके हिसाब से क्या प्लान किया जाता है कि 177.25 TMC पानी जो है, ट्रिलियन मैट्रिक टन, 177.25 TMC जो है वो नॉर्मल वाटर ईयर अगर होगा, जैसे बरसात नॉर्मल हुई है तब छोड़ेगा जून से मई के बीच में कर्नाटक तमिलनाडु के लिए। लेकिन क्या होता है कि जब मानसून फेल हो जाता है या कोई अनइवन रेनफॉल होती है तो और ज़्यादा पानी देने का प्रावधान होता है। तो अब इस साल क्या देखने को मिला है कि पानी जो है वो, बरसात जो है वो अनइवन हुई है, पानी कम है, जिसकी वजह से तमिलनाडु कर्नाटक पहुंचता है और वहां जाके बात करता है कि हमें इतना पानी और चाहिए। अब क्या है कि देखिए, अब कर्नाटक का है, अब क्या चल रहा है कि जो कर्नाटक क्या करती थी, कर्नाटक 10,000 क्यूबिक सेकेंड्स ऑफ वाटर छोड़ती थी, ठीक है, 15 दिन तक, 12 अगस्त तक वो ये छोड़ती है, और जबकि चाहिए कितना था 12.9 TMC, तो भेजती कितनी है 0.86 TMC ही कर्नाटक पानी भेजता है, जबकि ज़रूरत कितनी थी 12.9 TMC total इन 15 दिन, टोटल मिला के इतना पानी छोड़ पाती है, एक दिन का 0.86 TMC पानी छोड़ती है कर्नाटक। ये मैंने थोड़ा आपको गलत बता दिया तो आप दोबारा सुन लीजिए। जो कर्नाटक है वो कितना पानी देना चाहिए था कर्नाटक को, 0.86 TMC per day, एक दिन में इतना पानी छोड़ना चाहिए था तमिलनाडु के लिए।
या 12.9 TMC totally 15 दिन में। लेकिन देखने को क्या मिला कि कम छोड़ा गया है पानी, ठीक है, जिसकी वजह से जो तमिलनाडु है वो कर्नाटक के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है और सुप्रीम कोर्ट से बात कर रहा है, क्योंकि कर्नाटक है उसका कहना है कि जो लोअर हुई है इस बार की बारिश जो हुई है कर्नाटक के अंदर वो कम हुई है, जिसकी वजह से कावेरी के अंदर पानी खुद ही कम है और हम कैसे पानी ज़्यादा छोड़ दें। अब ये बात करते हैं कि जो रेनफॉल है कर्नाटक के अंदर जून 1 से 15 अगस्त के बीच में वो 44% कम हुई है। अब जब तमिलनाडु की बात होती है तो तमिलनाडु का जो मित्तूर रिजर्वायर है तमिलनाडु के अंदर, उसमें करीबन बस 20 TMC पानी है जो ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन के लिए चलेगा। और तमिलनाडु में एक बुआई होती है जिसे हम कहते हैं कुरुवाई, उसका सीज़न चल रहा है और उसके लिए किसानों को पानी चाहिए। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर जो 2018 का सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट था तो उसी बेसिस रखते हुए जो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं तमिलनाडु गवर्नमेंट कर्नाटक गवर्नमेंट के खिलाफ। आगे हम चलते हैं तो आगे अपनी अगली news देखते हैं। तो उड़ीसा से एक news आ रही है हाल ही में, मैं आपको बता देता हूँ। तो पहले हेडलाइन हम कवर कर लेते हैं। With amended act kicking in Odisha has no deemed forest. अब आप समझ लीजिए एकदम कि क्या है Deemed Forest का मतलब होता है कि बाद में कभी हम इसे फॉरेस्ट का दर्जा दे देंगे, तो ये हुआ Deemed Forest का मतलब। तो अब क्या है कि उड़ीसा जो राज्य है भारत के अंदर, उसके अंदर 50% ऐसा फॉरेस्ट है जिसे Deemed Forest ही कहा जाता है। 50% करीबन जो उड़ीसा के अंदर फॉरेस्ट है वो Deemed Forest की कैटेगरी में आता है। अब हुआ क्या है कि हाल ही के दिनों में जो राज्यसभा और लोकसभा से क्या हुआ है कि एनवायरमेंट जो एक्ट था, फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट 1980, उसे अमेंड कर दिया गया है। और उसे अमेंड करने के बाद क्या कर दिया गया है कि जो Deemed Forest होंगे उसे हम प्रोटेक्शन रखेंगे, लेकिन उतनी ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं देंगे जितनी हम फॉरेस्ट को देते हैं। तो उड़ीसा ने इसी का फ़ायदा उठा के, उस कंजर्वेशन एक्ट के जो अमेंडमेंट है उसका फ़ायदा उठा के क्या कहा है कि जो हमारे यहाँ 50% Deemed Forest है उसे हम जाकर इंडस्ट्रीज़ को दे देंगे और ये एरिया खाली करा के हम इंडस्ट्रीज़ को दे देंगे, क्योंकि अब जो कैटेगरी है Deemed Forest की वो लॉ से हटा ली गई है। अब यहीं पर एक 1996 का गोदावरम वर्डिक्ट है सुप्रीम कोर्ट का, वो क्या कहता है कि जो Deemed Forest है उसे भी फॉरेस्ट माना जाएगा। ये 1996 का गोदावरम वर्डिक्ट था सुप्रीम कोर्ट का, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि जो Deemed Forest है उसे भी फॉरेस्ट माना जाएगा। और ऐसा क्यों कहा था सुप्रीम कोर्ट ने? क्योंकि जो Deemed Forest था उसे लोग काटने लगे थे। वो कहते थे, जो गवर्नमेंट एजेंसी थी वो कहती थी कि 1980 का जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है उसके अंदर Deemed Forest की कोई बात नहीं हुई है तो हम काट सकते हैं, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने तीखी टिप्पणी देते हुए कहा था कि जो Deemed Forest है वो भी फॉरेस्ट कैटेगरी के अंडर आएगा और आप उसे ऐसे नहीं काट सकते। अब जो फॉरेस्ट कैटेगरी होती है उसे अगर जैसे कोई फॉरेस्ट है भारत के अंदर उसे अगर काटना है तो हमें केंद्र की सरकार साथ ही साथ जो वहाँ की ग्राम पंचायत होगा दोनों की हमें मंजूरी लेनी पड़ेगी, उसी के बाद हम किसी फॉरेस्ट को काट कर वहाँ पर इंडस्ट्री को लैंड दे सकते हैं। लेकिन अब जब Deemed Forest को हटा ही लिया गया है अमेंडमेंट एक्ट के बाद से, तो अब जो Deemed Forest एरिया है उसे काटना सरकार के लिए बहुत आसान हो गया है बिना किसी से अनुमति लिए। तो यही उड़ीसा से केस देखने को मिला है कि वो अपने 50% जो वहाँ पर Deemed Forest है उन्हें काट कर वहाँ इंडस्ट्रीज बनाने की परियोजना कर रही है। आगे हम चलते हैं तो एक खबर आ रही है, बिंदेश्वर पाठक ये 80 साल के होकर इन्हें एम्स में भर्ती थे ये और इन्हें कार्डियक अरेस्ट पड़ा जिससे इनकी मृत्यु हो गई। अब क्यों बिंदेश्वर पाठक को क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये सुलभ शौचालय वगैरह जो भी सुलभ इंटरनेशनल फाउंडेशन है उसके हेड थे, इन्हीं का माइंड ब्रेन चाइल्ड था सुलभ कॉम्प्लेक्स। जो भी आप रेलवे स्टेशन वगैरह के पास, बस अड्डों के पास सुलभ कॉम्प्लेक्स देखते हैं वो इन्हीं का ब्रेन चाइल्ड था। तो प्रधानमंत्री ने भी कंडोलेंस दिया है इनकी मृत्यु के ऊपर। आगे हम चलते हैं तो एक नई योजना आने वाली है। तो आगे चलते हैं हम तो PM announces new housing scheme for urban poor, low interest rate loans on offer. तो मैंने आपको बताया था फ्रंट पेज से कि प्रधानमंत्री ने लाल किले से एक और घोषणा की है कि एक नई स्कीम लॉन्च की जानी है भारत के अंदर, जो शहरी गरीब होते हैं उनके घर बनाने की मदद करेगी, उनको एक तरह से पक्का घर देने की मदद करेगी। तो हम क्या देख लेते हैं कि जो ये स्कीम है इसमें क्या होने जा रहा है कि इसमें जो रेट है इंटरेस्ट का उसे कम कर दिया जाएगा और लोन जो लेगी, जो गरीबी में रहते हैं शहर में लोग, वो जो लोन लेंगे उस पर भी थोड़ी कंसेशन देने जाएगी जो सरकार है भारत की वो। अब इससे पहले भारत के अंदर एक और मिशन चालू है शहरी आवास को और ग्रामीण आवास देने को। तो शहरी आवास की हम बात करते हैं तो उसका नाम है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, PMAU, ठीक है, AYU जिसे कहते हैं। ये कब लागू हुई थी प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन? तो ये लागू हुई थी 2015 में। ये किस मिनिस्ट्री के अंदर की फ्लैगशिप स्कीम है? तो housing and urban affairs ministry के अंदर आती है। इसके तहत क्या प्लान किया गया था कि 2022 तक जितने भी शहर में गरीब लोग रहते हैं सबको पक्का मकान देने का प्लान था। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि 2 साल का कोरोना लॉकडाउन करीबन जो इफेक्ट हो गई चीज़ें 2 साल तक, उसकी वजह से इसका टारगेट बढ़ाकर दिसंबर 2024 कर दिया गया था। अब क्या है कि अभी अगर हम इस जो प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन की बात करेंगे तो 75.51 लाख जो घर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, जिनमें से 71.39 लाख जो घर हैं वो आवंटित कर दिए गए हैं लोगों को। अब उत्तर प्रदेश के अंदर जब हम बात करेंगे तो वहाँ 12,87,307 घर बनाए गए इस योजना के अंदर। गुजरात आंध्र प्रदेश में 8,80,209 और 8,08,278। तमिलनाडु की हम बात करेंगे तो 5,30,350 घर बनाए गए प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के अंदर। जो केंद्र तरफ से सहायता थी, जो पैसों की सहायता थी राज्य सरकारों को, वो उसकी टोटल संख्या थी 1.48 लाख करोड़ रुपए। तो उसी जो ये पुरानी स्कीम थी प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, उसी के तहत पर एक और नई स्कीम आने जा रही है जिसका अभी नाम नहीं रखा गया है, अभी नाम नहीं बताया गया है, और ये जल्दी ही आ जाएगी। जब ये लॉन्च होगी तो हमें पता चल जाएगा, हम कवर करेंगे अपने न्यूज़पेपर में। अभी आप इतना ही जानिए, जो अभी स्कीम चल रही है भारत के अंदर उसका नाम है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, जो 2015 में आई थी। Ministry of housing and urban affairs के अंदर ये आती है और इसे एक्सटेंड कर दिया गया है दिसंबर 2024 तक। आगे एक और योजना कल प्रधानमंत्री ने जिसकी बात की, तो विश्वकर्मा योजना एक भारत के अंदर आने जा रही है, जिसमें क्या होगा, जो ट्रेडिशनल फैमिलीज़ हैं, बुनाईकारों की, लोहारों की, धोबियों की और बाल काटने वालों की, मोचियों की, तो इनके लिए क्या हो रहा है, इनके लिए विश्वकर्मा योजना एक लाई जा रही है, जिससे होगा क्या कि इसका एम क्या है कि 2 करोड़ लखपति दीदियां बनानी है इन्हें भारत के अंदर गांवों में। ठीक है, सेल्फ हेल्प ग्रुप जो होते हैं, 15,000 सेल्फ हेल्प ग्रुप जो हैं विमेन के, उन्हें ट्रेन किया जाएगा, उन्हें लोन दिया जाएगा इसके तहत। ये आने जा रही है योजना। इसका जो पहला एलोकेशन होने जा रहा है वो है 15,000 करोड़ रुपए। स्किल डेवलपमेंट की बेसिकली ये योजना है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो फैमिलीज होंगी, वीवर्स की, गोल्ड स्मिथ्स की, ब्लैक स्मिथ की, लॉन्ड्री वर्कर्स, बार्बर्स और अदर, उन्हें एम्पावर्ड किया जाएगा इस योजना के तहत। विश्वकर्मा योजना नाम है इसका। आगे हम चलते हैं तो बिजनेस सेक्शन से हम देखते हैं तो June exports tally raised by $1.4 billion. अब क्या है कि भारत का जो एक्सपोर्ट है, भारत से जो निर्यात किया जाता है, वो जून के अंदर जब हमें देखने को मिला तो वो 8 महीने के लो के बाद बहुत हाई गया है, करीबन 1.4 बिलियन डॉलर ऊपर है बाकी जो एवरेज नापा जाता है उससे। तो क्या देखने को मिला कि जून के महीने में जो एक्सपोर्ट है भारत के अंदर वो बढ़ गया था, कितने रुपए से, करीबन 1.4 बिलियन डॉलर से। पहले कितना होता था तो 32.97 बिलियन डॉलर करीबन चलता था, ये एवरेज था।
पिछले साल का जब हम नापेंगे तो इस साल का जब हम नापेंगे तो कितना है, 34.35 बिलियन डॉलर, जो कि 1.4 बिलियन डॉलर की वृद्धि कर गया है। और सबसे ज़्यादा वृद्धि किस चीज़ में हुई है, किस चीज़ के एक्सपोर्ट में, तो वो है पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट में भारत से सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है। जून के महीने की ये बात हो रही है। अब एक और चीज़ देखने को मिली है, इसकी वजह से क्या हुआ कि जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी थोड़ा कम हो गया है, क्योंकि पहले जो ट्रेड डेफिसिट देखने को मिल रहा था तो वो था 20.13%, जो कि अब घटकर 18.75 बिलियन हो गया है डॉलर्स में। पहले कितना था 20.13 बिलियन डॉलर्स, अब हो गया है 18.75 बिलियन डॉलर्स का। तो और साथ ही साथ क्या देखने को मिला है कि जो हमारा इंपोर्ट है, जो आयात है, वो अनचेंज रहा है जून के महीने में करीबन 53.1 बिलियन डॉलर। तो यही था बेसिकली क्या है कि जो जून के महीने में हमने देखा कि जो हमारा एक्सपोर्ट है भारत से वो बढ़ गया है, और कितना बढ़ गया है, करीबन 1.4 बिलियन डॉलर बढ़ गया है, ये बढ़ोतरी है इतनी। और जो हमारा ट्रेड डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट का मतलब होता है घाटा। ट्रेड डेफिसिट मतलब जैसे चाइना और भारत के हम एग्जाम्पल से समझते हैं, चाइना मान लीजिए भारत को 100 रुपये का सामान बेचता है और भारत चाइना को 50 रुपये का सामान बेचता है, तो जो ट्रेड डेफिसिट है वो 50 रुपये की हो गई, क्योंकि 100 में से जब हम 50 घटाएंगे तो 50 रुपये जो शेष बचेगा उसे हम कहेंगे ट्रेड डेफिसिट। तो जो ट्रेड डेफिसिट है वो भी कम हो गया है, यहाँ देखने को मिला है जून के महीने में। आज के लिए बस इतना ही था, कल हम मिलते हैं, धन्यवाद।